क्या आपको हमेशा कमजोरी या थकान रहती है? क्या आपके चेहरे का रंग पीला है? आपके सिर में दर्द रहता है? क्या आपकी धड़कन तेज चलती है या आपकी सांस फूलती है? तो ये ध्यान रखें कि आपको anemia या khoon ki kami है। हमारे देश में कम से कम पचास प्रतिशत लोगों को ये प्रॉब्लम है। तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ कि इस प्रॉब्लम को कैसे दूर करें, क्या कारण है और इसके क्या उपचार हैं। हमारे शरीर में दो तरह की रक्त कोशिकाएं होती हैं, सफ़ेद और लाल रक्त कोशिकाएं। अगर हमारे शरीर में लाल रक्त कोशिकाएं यानी कि रेड ब्लड सेल्स की कमी हो जाए तो हमारे शरीर में खून की कमी हो जाती है, जिसे anemia कहते हैं। तो अब मैं आपको बताने जा रही हूँ आयरन, हीमोग्लोबिन, ऑक्सीजन और इन सब के ऊपर विटामिन सी कैसे। anemia की प्रॉब्लम या खून की कमी तब होती है जब हमारे अंदर हीमोग्लोबिन की कमी हो। हीमोग्लोबिन हमारे शरीर का एक महत्वपूर्ण कंपाउंड है जो फेफड़ों से ऑक्सीजन सभी ऑर्गन्स के सेल तक पहुंचाता है। तो सीधी सी बात है, अगर हमारे शरीर में हीमोग्लोबिन की मात्रा कम रह जाएगी तो हमारे शरीर में ऑक्सीजन भी पूरे शरीर तक नहीं पहुंच पाएगी। परिणाम स्वरूप हमारे अंदर एनर्जी की कमी हो जाएगी और हम थकान फील करेंगे। तो अब मैं आपको बताने जा रही हूँ सबसे कॉमन टाइप का जो anemia यानी खून की कमी होती है वो आयरन की कमी के कारण होती है। आयरन हमारे लिए क्यों ज़रूरी है? आयरन हमारे शरीर में हीमोग्लोबिन बनाने में मदद करता है। इसीलिए अगर हमारे शरीर में आयरन की कमी हो जाएगी तो हमारे शरीर में हीमोग्लोबिन की कमी हो जाएगी और हम एनीमिक हो जाएंगे, यानी कि खून की प्रॉब्लम हमारे अंदर आ जाएगी। लेकिन कुछ लोगों का ये कहना है कि हम तो आयरन वाली चीज़ें खाते हैं, लेकिन आपको एक चीज़ बता दूं कि आयरन हमारे अंदर जाता है लेकिन उसका अवशोषण तभी होगा, आयरन हमारा शरीर तभी लेगा अगर हमारे अंदर विटामिन सी पूरा होगा, यानी कि पूरे के पूरे सर्कल को आयरन, हीमोग्लोबिन, ऑक्सीजन इन सब के सही तरीके से चलने के लिए हमारी बॉडी में पूरी तरह से विटामिन सी का होना बहुत ज़रूरी है। इसके लिए आप विटामिन सी वाली चीज़ें खाइए, जैसे नींबू, संतरा, इन चीज़ों का सेवन कीजिए। हमारे शरीर में खून की कमी किन कारणों से आती है? सबसे पहली चीज़ तो अगर हम आयरन वाली चीज़ें लंबे टाइम से नहीं खा रहे, ये नहीं कि हमने एक दिन नहीं खाई, दो दिन नहीं खाई, अगर हम लंबे टाइम से आयरन वाली चीज़ें नहीं खा रहे तो हमारे अंदर आयरन की कमी हो जाती है। इसके अलावा अगर हमारे पेट में कीड़े हैं तो आयरन की कमी हो जाती है। इसके अलावा अगर किसी को लीवर या फिर आंतों में प्रॉब्लम है, यानी लीवर सही से काम नहीं करता और आंतों में कोई ना कोई गड़बड़ी है, तो भी हमारे शरीर में आयरन की कमी हो जाती है। तो अब जानते हैं खून की कमी होने पर लक्षण क्या होते हैं। हमारे चेहरे व आंखों का रंग पीला पड़ जाता है, दिल की धड़कन तेज हो जाती है, कमजोरी और थकान फील होती है, सांस फूलने लगती है, नाखून जल्दी टूटने लगते हैं, बाल जल्दी झड़ने लगते हैं। तो अब जानते हैं इसके उपचार के बारे में, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहती हूँ कि अगर आप इसी वीडियो को पढ़ना चाहते हैं तो आप मेरी website my fitness beauty dot com पर जाकर इसे पढ़ भी सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आप लक्षणों को जानकर अपना हीमोग्लोबिन चेक करवाएं। इसका सिंपल सा ब्लड टेस्ट होता है जो साठ से अस्सी रुपए के अंदर हो जाता है। तो आपको बता दूं कि महिलाओं में हीमोग्लोबिन कितना होना चाहिए और जेंट्स के अंदर हीमोग्लोबिन कितना होना चाहिए। जेंट्स के अंदर चौदह से लेकर अठारह पर डेसीलीटर होना चाहिए हीमोग्लोबिन और लेडीज के अंदर इसकी मात्रा बारह से लेकर सोलह पर डेसीलीटर होनी चाहिए। बॉडी में खून की कमी को दो तरीकों से पूरा किया जा सकता है। एक तरीका है आप डाइट में सुधार करें और दूसरा है मेडिसिन लें। तो आज मैं आपको बताने जा रही हूँ डाइट में किस तरीके से बदलाव करने हैं ताकि हीमोग्लोबिन की कमी को जल्दी से जल्दी पूरा किया जाए। तो सबसे पहली चीज है चुकंदर और शहद। आप चुकंदर को शहद के साथ मिक्स करके या चुकंदर का जूस निकालकर उसके अंदर शहद को मिक्स करके लीजिए। इसमें पाए जाने वाली nutrition value red blood cell को बढ़ाने का काम करती है। इसके अलावा आप हरे पत्तीदार सब्जियां खाइए। तो सबसे पहली चीज है पालक। पालक दवाई की तरह काम करती है। इसके साथ आप हरी मेथी खाइए, ब्रोकली खाइए, ये आयरन की कमी को पूरा करते हैं। टमाटर का जूस पीना भी आयरन की कमी को पूरा करने का बहुत अच्छा साधन है। इसके अलावा आप अनार खाइए। अनार के अंदर आप काला नमक डालकर खाइए। इसके अलावा रात में पांच से सात किशमिश और दो अंजीर भिगोकर सुबह खाने से भी आयरन की कमी पूरी होती है। तो इस वीडियो में मैंने आपको बताया कि आप आयरन की कमी को कैसे पूरा कर सकते हैं और anemia जैसी प्रॉब्लम से कैसे बच सकते हैं। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay healthy, always be happy. Thank you for watching my video. Okay, bye.